अब यह हो आप बीड़े बाढ़ने का वान टू थिरी तो दोस्तों आम तो खतम हो चुके हैं लेकिन अब अमरूद स्टार्ट हो गए हैं पक न तो यह रहा दा हमने निकाल दिया है तो इसको थोड़ तो सबसे पहले आप सभी को में प्याव नमस्ते मेना मेरी तुभी श्वागत आप सभी का देभूम उत्याखन के सिनगर गलवार के छोटे से गाम मंदोली से तो दोस्तों आज की ब्लॉग की शुरात हो रही है सुबह के साड़े साथ बजे से मने सुबह का नास्ता बना लिया है तो अभी जाते हो थोड़ा पानी के लिए तो ऐसा लग़ा कि थोड़ी ढूप आएगी बादल है लेकिन दूप भी हलकी हलकी है तो दोस्तों मिलते हैं आपको ठोड़ी देर बाद तो दोस्ता विस्तुरे का नास्ता हो गया है हमारा और अभी थोड़ा अंदर यहां जाड़ू लगा रही हूं और आज मैंने पुरा यह गदव विभार रख दिया है क्योंकि आज कल क्या है कि सिलन की इसमें जास्याद आते है पूरे कम्रे में तो इस वज़े से मेना अज़ दोस्तो तो दोस्तो यह सुभे का नास्ताज वनाया में आलो के परांते और यह है घर के आमोक आचार और थोड़ी एक गिलास चाहिए तो करते हैं नास्ता मिलते हैं दोस्ता आपको थोड़े दिरवाद तो देखिया आज का मौसम आस्मान एक साइट बिलकुत साब है और थोड़ा थोड़ा हलकेल के बादल नजर आ रहे हैं आसमान में तो अब तो वैसे मौसम थोड़ा ठीक हो गया ज्यादा गरम नहीं हो रहे है वैसे थोड़ा थोड़ा ओमास तो है अभी भी लेकिन आपको इस दिनों में मलाब अगले अफ्टवार नौंबार से थोड़ा ठ अब खिल रही है वैसे एक दो दिन से दूप अच्छी है तो देखिए आज का मौसम तो दोस्तों अब क्या है कि आम का सिजन खतम हो चुका है लेकिन अब काम में दूसरी चीज हो चेह है नमारे आँ तो रही यह तो आज अब आम थोड़ा थोड़ा पकने शुरू हो चुक तो आज मैं तो नीचे घिलते रहते है तो अच्छा हो अभी है ने हुआ है ने वह सी मीठा भी नहीं यह तो यह तो यह तोड़ा अच्छा अमरोड है तो आप या दुस्तों आम खाने है टो चार प्लड़िया अगल वगल माल हमारे तो नहीं है लेकिन बड़ी सशोची है तो आप याएगा अमरूद खाने के लिए तो ये रहे दोस्तों साल के पहले अमरूद और अमरूद का सीजन भी सुरूद होगी है, अगर गामे आजकली पकते हैं अमरूद तो आप याएगा अमरूद खाने हैं तो दोस्ता भी टाइम हो रहे है दिन के दो बजए और दिन का खाना भी होगी है हमाला तो आज लाइड तो है अभी और बिन लाइड के बिन पंके के अजीव सलग रहा है कमरे के अंदर तो आराम तो नहीं होगा अबी तो कि सीवा तो सू रख दाए इस से बर सिवा तो दोस्ता भी टाइम हो रहा है साम के छे बजे और अभी हमारे चाई पानी हो गया है और सासों चले गई है गौशाला भैंस भाहा नीकालने के लिए तो अभी आप सीवा वी ओड़ गया है वी कुछ देर पहले थोड़ा सीवा को गुमाती हूं थोड़ा याँचा पर उसको खिलाती हूं तो मिलते हूं आपको थोड़े देर बाद दोस्तों पावर शिवा आपको थोड़े देर बाद दोस्तों वान टू चिरी क्या हो अंगले में अब भी जुकाना भागना बारता रहे है वीड़े तो दोस्तों अभी टाइम हो रहा है साम के 6 बजे और अब घरगाहों में मल्लाब काम का सीजन सुरू हो गया है जैसे यह रहा तो यह हैं सरसों होता तो ऐसी होता है यह पेड़ीस की तो तो दोस्तों यह जख्या यहां जख्या काते हैं इसको तो ए हमार यह होता है आज कल तो इसको काल परी इसको लाइए थे और यहां पिर रखा था था तो भूड़ा इसको दर खाय जो तभल बेडियो तो जल्दी मेन भेगा निन्म भी और तब जल जे लिकर जायेंगे हैए यह क्योंकि प्रण जैसे होथा है चिपाप जैसे जाता है उस्वित जोड़ी नहीं कुछ हमने इस वाले चात में फैला रखा है ये भी सुकाने के लिए डाल रखा है और अब इतना सारा ये है तो इससे बुसाला कर देंगे क्या सब्सक्राइब अच्छी वाली एक दमपकी रोड़े ना गिरेग ना अच्छी सब्सक्राइब यह पार्किंग है यहाँ पे इमा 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 ड्राइवर अंट्रेन है सायद आराम से चला का हमा अधिक विवर वोटी टी तो दोस्ता विटाइम हो रहे रात के ठीक आठ बजे और रात का खाना मैंने बना लिया है आस्ट तो जल्दी बना लिया थे तो घाते हैं थोड़ी दिर्वाद और मिलते हैं आपको थोड़ी देर वाद मनलब चूले में में रोटी बनाना आज कल गुरु में बड़ा कठिन काम होता है पसीना ही पसीना हो जाता है आज कल वैसे तो उतना गरम नहीं है लेकिन कल पर सो तक कुछ जादा ही हो रहाथ है आज कल थीक है मौसम तो बना दिये हैं मैंने रोटियां भी और सब्जी भी तो चलो मिलते हैं आपको थोड़ी दे जाए तो अभी चले गए सब सोने के लिए अपने अपने कमरे में तो हम भी आ अपनी कमरे में और अभी सीवा तो सोय नहीं और सोएगा भी नहीं क्योंकि वह बारे बज़े से पहले तो तब तक यह अभी अपनी सर्थानी गीडिक करेगा तो आसा करते हैं आप लोगको वी वीडियों तक यह दे भूम जे उत्रा गन बाई